Hello everyone, welcome back to our YouTube channel which is name Parikshita Academy. जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जॉब के लिए कौन सी वेबसाइट देखें, तो आज हम इस वाले टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप भी एक जॉब सीकर है या गवर्नमेंट जॉब पाने की इच्छा रखते हैं, गवर्नमेंट फील्ड में जाना चाहते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के एरिया में जाना चाहते हैं, तो हमें सबसे पहले नॉलेज होना चाहिए कि आखिर में क्या वैकेंसी निकलती है, उनका क्वालिफिकेशन, एग्ज़ाम डेट, सिलेबस सब कुछ हमें खुद पता चल जाए। आप लोगों में से कई ऐसी कैटेगरी होगी यूट्यूब पर जो कि क्या होता है कि भैया हम यूट्यूब देख रहे हैं और हमारे पास क्या आ रहा है, ऐड आ रहा है, हमें इंटरनेट से पता चल रहा है तो हम देख लेते हैं, या फिर आ, आपको जो है एसएमएस जो है न्यूज़ चैनल वगैरह के अलर्ट आ जाते हैं, या फिर क्या है कुछ लोगों को पता है कि नहीं हमें यही वेबसाइट देखना है तो आप उस पर जाके देख सकते हैं, या कुछ लोगों को नहीं पता होता है कि आखिर में ये सब कुछ कैसे होता है। तो हम आपको इम्पॉर्टेंट जो है आज एक इतनी वेबसाइट बताएंगे, ज़्यादा नहीं बताएंगे, मात्र तीन वेबसाइट बताएंगे जो आपके लिए मददगार रहेगी। तो हम मान के चलते हैं कि आप जो है मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, आप किसी भी स्टेट के हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप अपने स्टेट का भी जो है वेबसाइट पता कर सकते हैं। अब मैं एक कॉमन बताऊंगी जिसमें कि इंडिया, ऑल ओवर इंडिया, आप कहीं से भी हो, अगर आप वो वाली वेबसाइट देखते हो तो आपको पता चल जाता है कि किस प्रकार की वैकेंसी सरकारी जॉब निकली है, किस स्टेट की है, नेशनल की है, या फिर आ, हमारे स्टेट वाइज है, रेलवे की है, बैंक की है, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम मध्य प्रदेश के रिस्पेक्ट में बात करते हैं। अगर आप भी मध्य प्रदेश से हैं और सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं तो सबसे पहली बात है, आ, आ, और आप सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको ये वेबसाइट पता होना चाहिए, M P P S C dot M P dot G O V dot in. जब आप एम पी पी एस सी की वेब पेज को विज़िट करते हैं तो वहाँ पर जो भी लेटेस्ट अपडेट रहता है, चाहे वो वैकेंसी से संबंधित हो, रिजल्ट से संबंधित हो, या फिर आंसर की से संबंधित हो, स्कोर कार्ड से संबंधित हो, सब कुछ वहाँ पर शो हो जाता है। तो हमें हमारे रूटीन में होना चाहिए कि हम डेली उसको विजिट करते रहें, तो भ्रम की स्थिति में नहीं रहेंगे कि कोई दूसरा सोर्स हमको बता रहा है कि भैया फलानी वैकेंसी निकली है और इसका ये क्वालिफिकेशन है। हम खुद जाकर उसे देखें और एनालिसिस करें, सीखें पढ़ना, ठीक है। तो आप ये वेबसाइट देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं यार हम तो को तो पुलिस वगैरह का, क्योंकि पीएससी हर एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करवाता है, हमें तो पुलिस में जाना है, एसआई में जाना है, जेल प्रहरी में जाना है, या फिर जो भी व्यापम कंडक्ट करवाता है उस वाले एग्ज़ाम में जाना है, तो व्यापम ने ही अपना जो है प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड करके बना रखा है। तो आप ये वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं। डेली आप एक बार देख लीजिए, ये बैक टू बैक, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या इस लेवल पे कोई वैकेंसी निकली है। अब ये तो थी मध्य प्रदेश लेवल पर बात। अब हम आ जाते हैं, बात करते हैं इंडिया लेवल पर। तो एक सबसे बेस्ट चीज़ है, हम अभी आपको इस जो है इसको ऑपरेट करके भी बताएंगे, वो है free job alert. Free job alert के हम वेबसाइट नहीं बता रहे, कुछ भी नहीं करना है, बस सिंपल सी चीज़ है। आप गूगल चलाते हैं, गूगल पे जाना है, आपको फ्री जॉब अलर्ट टाइप करना है। जैसे ही आप फ्री जॉब अलर्ट लगाएंगे आपको कई सारी चीज़ें जो है पता चल जाएगा। आप जब उस पर्टिकुलर बार में जाएंगे तो आपको एकदम सिस्टमेटिकली सब कुछ पता चल जाएगा कि किस प्रकार से लेटेस्ट जो है वैकेंसी निकल रही है, क्या सिलेबस है, क्या क्वालिफिकेशन है, रिजल्ट आते रहते हैं, अपडेट होते रहते हैं, सब कुछ वहाँ पर पता चल जाएगा आपको। स्टेट वाइज जो ये पीएससी और व्यापम वाला हमने बताया, ये भी उस पर आता है, ठीक है। अगर कोई मान लीजिए मध्य प्रदेश पीएससी ने कोई वैकेंसी निकाली है तो वो फ्री जॉब अलर्ट में भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अर्थात यदि आपको एक भी पता है और आप सभी चीज़ की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, एसएससी के ख्वाब देखते हैं, रेलवे के देखते हैं, तो आप फ्री जॉब अलर्ट को अच्छे से यूज़ करिए। अगर आपका फोकस केवल सिविल सर्विसेज पे है अपने स्टेट लेवल पर, तो आप अपने स्टेट की वेबसाइट को याद कर लीजिए। चूँकि हम मध्य प्रदेश से हैं तो हम इन वेबसाइट के बारे में आपको बता रहे हैं। आप अगर किसी स्टेट विशेष के हैं तो आपको वो भी वेबसाइट पता होगी, ठीक है। अब हमें हमारे राज्यों के बारे में पता होना चाहिए। तो चलिए हम आपको वेबसाइट को थोड़ा सा ऑपरेट करके बताते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने कुछ नहीं करा, गूगल पर जाकर जो गूगल वाली बा, बार होती है, हमने इस पर जो है फ्री जॉब अलर्ट लिख दिया है और फ्री जॉब अलर्ट का कौन सा भी पोर्शन सिलेक्ट कर लेते हैं तो इस प्रकार से आ जाता है और यहाँ पर ये पेज ओपन हो गया है। चूँकि हमने फ़ोन में, मोबाइल में ओपन किया है तो ये इस प्रकार से दिख रहा है। अगर आप इसको लैपटॉप पे ओपन करते हैं तो बहुत सिस्टमेटिक आपको दिखता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि ये होम पे आप देख सकते हैं मेन क्या क्या है, स्टेट्स, मतलब आप किसी पर्टिकुलर स्टेट पे है तो ट्वेंटी एट स्टेट का और यूटी का दे रखा है, लेटेस्ट क्या आए हैं, लेटेस्ट नोटिफिकेशन क्या आए हैं, सब कुछ आप यहाँ से पता कर सकते हैं। इसी प्रकार जब हम इसको नीचे की ओर अपडेट करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से जो भी लेटेस्ट है आपको पता चल जाएगा, देख सकते हैं। तो ये फ्री जॉब अलर्ट के बारे में बात थी, ठीक है। एडमिट कार्ड वगैरह कोई आते हैं किसी पर्टिकुलर एग्जाम के तो वो यहाँ पर शो हो जाते हैं। रिजल्ट भी आते हैं तो यहाँ पर पता चल जाता है ऑल ओवर इंडिया के बारे में, जैसे एचपीएससी तो हरियाणा का है, ये बिहार का है, ये आंध्र प्रदेश का है, तो सब कुछ यहाँ पर पता चल जाता है। तो आप इस प्रकार से इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो बस डेली आप विजिट कीजिए, आप जब देखेंगे तो ऑटोमेटिकली इस केस को समझ जाएंगे।
अब अगर हम पीबी की वेबसाइट ओपन करें तो इस प्रकार से ये ऑप्शन आ रहा है। आप इस पर ये यहाँ पर ये देख सकते हैं। इस पर जाके क्लिक करिए तो प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड का भी जो है पेज ओपन हो जाता है तो वो तुरंत आपको जो भी लेटेस्ट रहता है बता देता है। ठीक इसी प्रकार से आप अगर एमपीपीएससी का ही देखना चाहते हैं तो आपने केवल एमपीपीएससी टाइप करा और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वेबसाइट आ गई। तो इसको ओपन कीजिए, आपको सारी चीज़ें जो है क्लियर हो जाएंगी। सो फ्रेंड्स, I think आपके लिए वीडियो जो है काफ़ी कुछ सिखाने वाला रहेगा, काफ़ी आपके नॉलेज को इन्हेंस करेगा, स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्हें इसके बारे में नहीं पता था और जिन्हें पता है तो अच्छी बात है। सो फ्रेंड्स, अगर ऐसा ही कुछ है तो subscribe our channel, like, share, comment. Thanks for watching and have a nice day.